दोस्तों, आज का वीडियो बहुत सीरियस होने वाला है। ये वीडियो बनाते वक्त मैं भी बहुत सीरियस पे मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ। जो कुछ मेरे अंदर मैंने भर के रखा है पिछले दो तीन महीनों से, वो मैं शायद आपके साथ में इस वीडियो में शेयर करते हुए नज़र आ सकता हूँ। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगा कि आपको कहाँ पे जॉब करना चाहिए, क्योंकि मैं मानता हूँ अगर आप मुझसे पिछले दो साल से जुड़े पड़े हैं तो मेरा भी फ़र्ज़ बनता है आपको कुछ बातें बताना। बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये आप सब लोग के लिए। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिए। दोस्तों, pharmacy के बाद जॉब करने के लिए आपके पास बहुत सारे वेज होते हैं, बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ होती है, ये तो मैंने आपको हमेशा से बोला है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि कई बार कुछ चीज़ें आपको सच बताना बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जो चीज़ें आपको बाहर नहीं आती। सबसे पहली बात मैं आपके साथ शेयर ये करना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग आईटी कंपनीज़ में जॉब करने के लिए जब जाते हैं तब उन्हें ऐसा लगता है कि आईटी कंपनीज़ में हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा या फिर बहुत हमें लर्न करने को मिलेगा। हालांकि ये बात थर्टी या फोर्टी परसेंट तक सही होती है, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये जो चीज़ होती है कई बार गलत साबित होती है। इन द सेंस मैं आपको बताना चाहता हूँ, जितने भी सारे जो थर्ड पार्टी काम होती है या फिर थर्ड पार्टी कंपनीज़ होती है, जैसे कि टीसीएस हो गया, कॉग्निजेंट हो गया, ये सारी कंपनीज जो होती है वो बाकी के बाकी लोगों के कामों के ऊपर चलती है। इन द सेंस अगर आप सी आर एज वगैरह बनती हो क्लिनिकल साइट्स के ऊपर, या शायद मैं आज जिस लैंग्वेज में आपके साथ बात करने वाला हूँ आपकी थोड़ी सी हार्ड लगेगी, लेकिन ये थोड़ी सी समझ में आने वाली वे में बात करने का मैं ट्राई करूँगा। जैसे कि अगर आप टीसीएस में एज अ फ्रेशर ज्वाइन होती हो, या फिर आप मैं सिर्फ किसी को टारगेट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन टीसीएस या फिर कॉग्निजेंट कौन सी भी कंपनी हो, जब भी आप एज अ फ्रेशर वहाँ पे ज्वाइन होती हो तो ऐसे टाइम पे एज अ फ्रेशर वहाँ पे ग्रोथ करना बहुत मुश्किल होता है। इन द सेंस यहाँ पे आपको एज अ फ्रेशर आपका बहुत सारा वे या फिर आपका बहुत सारा टाइम जो होता है चीज़ें समझने में चला जाता है। और अगर मैं बात करता हूँ एज अ आप फ्रेशर किसी क्लिनिकल साइट के ऊपर या फिर किसी और सेक्टर में काम करते हो, C R A clinical trials में क्लिनिकल साइट्स के ऊपर अगर आप काम करते हो और वहाँ से चार पाँच सात छः सात साल की एक्सपीरियंस लेके आप आईटी कंपनीज में जब आते हो तो आपको ऊपर की पोजीशन के ऊपर लिया जाता है, यानी आप ऊपर की पोजीशन के ऊपर रहते हो। उसके बाद आप आगे आपको ग्रो करना बहुत बड़ा होता है, बहुत आप, आपके पास चांसेस होते हैं। लेकिन जब आप एज अ फ्रेशर वहाँ पे ज्वाइन होती हो तो वो थर्ड पार्टी जो काम होते हैं ना, वहाँ पे सीखने के लिए as compare to core pharmaceutical industry बहुत कम मिलता है। ये चीज़ मैंने नोटिस की है, मैंने पिछले दो महीने से मैं ऑब्जर्व कर रहा था चीज़ों को, और मैं हमेशा बिलीव करता हूँ ट्रूथ के ऊपर, क्योंकि सच के बेसिस के ऊपर ही ये चैनल चल रहा है। मैं नहीं चाहता आपको किसी हाइप में रखूँ और मैं नहीं चाहता आपको किसी आ, किसी गड्ढे में धकेल दो और उसके बाद बोलूँ मैंने तो कुछ किया है नहीं, क्योंकि मैं मुझे जान मैं जानता हूँ कि मेरे टीसीएस के वीडियो को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया था और बहुत सारे वीडियो बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि आईटी कंपनीज में जाने के बाद हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। लेकिन हाँ, ये बात सच भी है, लेकिन थर्टी परसेंट तक ये बात सच है। लगभग सेवेंटी परसेंट ऐसा होता है कि ये थर्ड पार्टी जो काम होते हैं ना, वहाँ पे आपको सीखने से ज़्यादा प्रेशर दिया जाता है। इस वजह से मैं हमेशा बोलता हूँ कि अगर आपको काम करना है तो आपको सोच समझ के आगे बढ़ना होगा।
मैं हमेशा आपको वीडियोस के दौरान हमेशा बोलता रहा हूँ, जब भी मैंने लाइव स्ट्रीम की है, कि करियर डिसाइड करते वक्त सारी चीज़ों को ध्यान में रखो। हालांकि ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि कोर फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में या फिर आईटी छोड़ के बहुत अच्छे अच्छे जॉब्स, बहुत अच्छे जॉब्स और आईटी का कुछ भी जॉब्स नहीं है। आईटी का भी अपने इंपॉर्टेंस है, आईटी अपनी जगह है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आईटी बहुत बुरी है। आईटी के आपको फ़ायदे ये है कि आपको वर्क फ्रॉम होम वगैरह सारी चीज़ें अच्छे से मिलती है। फैमिली जो आईटी में लेडीज़ काम करती है उनके लिए तो आईटी बहुत अच्छी है। और जो लोग जो उनको ज़्यादा घूमना फिरना पसंद नहीं होता या फिर जिन लोगों को घर बैठ के काम चाहिए, इन लोगों के लिए आईटी तो बहुत अच्छी है। लेकिन अगर आप ऐसे लोग हो जिनको थोड़ा सा थोड़ा सा आपको टेढ़ा मेढ़ा काम चाहिए, मैं मैं एक ऐसा आदमी हूँ जिसे मैं थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा काम चाहिए होता है, यानी इन द सेंस मैं एक ही चीज़ बार बार नहीं कर सकता, ऐसे लोगों के लिए आईटी थोड़ी सी नहीं है ऐसा मुझे लगता है। ऐसे लोगों के लिए कोर फार्मा या फिर रिसर्च बेस या फिर कोई और इंडस्ट्री शायद बहुत अच्छी हो, लेकिन आईटी इंडस्ट्री तो नहीं है उन लोगों के लिए जो थोड़ा सा स्कल्पटिव काम का, स्कल्पटिव टाइप का काम चाहती हो, यानी हर दिन कुछ नया चाहते हो, हर दिन कुछ प्रोडक्टिव चाहते हो। जो लोग हाँ अगर खुश होते हो जॉब करते वक्त या फिर जॉब करते वक्त अगर आप चाहते हो कि ये काम मैं हमेशा करता रहूँ करता रहूँ, इसमें कुछ कुछ बुरा नहीं है, या फिर ये काम करने के लिए मैं परफेक्शन तक जा सकता हूँ, ऐसे लोगों के लिए आईटी ज़रूर है। लेकिन फिर भी मैं इस वीडियो में मेरे मन में जो था, मैं एक्चुअली प्रिपेयर नहीं था, मैं चाहता था कि मेरा ब्लंट ओपिनियन, मेरा सच ओपिनियन आपके सामने रखूँ, ताकि मेरे जो वीडियोस देखते हैं वो बच्चे, जो भी सारे स्टूडेंट, मैं तो उनको बच्चे ही बोलता हूँ, मेरे सारे दोस्त, वो सारे बच्चे कहीं फंस ना जाए और मेरी वजह से कहीं उनका नुकसान नहीं हो, नुकसान ना हो जाए। सारी चीज़ें थोड़ा ध्यान में रखो। आपके हेल्प के लिए तो मैं हमेशा हूँ, लेकिन थोड़ी जो चीज़ मैंने नोटिस की वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी पसंद आ गया और अगर आप लग रहा है चैनल में जैसा कंटेंट है तो उस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना, इस वीडियो में कोई चीज़ से कमेंट कर देना। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद।